मित्रों, मुझे सुनने के बाद कुछ मित्र को ऐसा महसूस होता है कि जब उन्होंने मुझको सुना तब उनका यात्रा समाप्त हो गया। ये सुनने का यात्रा, ये करने का यात्रा। तो क्या आप अंतिम हो? वो बोलते हैं कि आपको सुनने के बाद फिर और किसी को सुनने का मन नहीं करता, क्योंकि उतनी गहराई से वो बात समझने के लिए आपका जैसा तर्क व्यवस्था और अनुभव हम कहीं नहीं पाते। तो इस तरह वो धन्यवाद देते हैं। मित्रों, इसमें बात ये हो सकती है क्योंकि गुरु गुरु यात्रा का अंत नहीं है, गुरु यात्रा का प्रारंभ है। ठीक, गुरु वहाँ तक आपको आवश्यक है जहाँ प्रारंभ बिंदु है, जहाँ से आगे बढ़ना है, जहाँ से रास्ता दिखाई पड़ता है। गुरु आपको रास्ते पर लाएगा और आपको छोड़ देगा, और गुरु ही आपको छोड़ देगा। आप गुरु के पकड़ भी नहीं सकते, गुरु को आप छोड़ भी नहीं सकते। आपने न मुझको पकड़ा, आप न मुझको छोड़ सकोगे। गुरु ही आपके पीछे से आ, आपको छोड़ के चले जाएगा। आपको पता ही नहीं होगा कि गुरु था भी। इस तरह गुरु वहाँ से चला जाएगा। मगर गुरु का काम क्या है कि वो आपको उस रास्ते पर लाकर खड़ा कर दे, उस परमात्मा तक जाने का जो रास्ता है आपके अंदर का, उस रास्ता तक आपको पहुंचाना है और यहीं तक गुरु का काम है। और आपको इस तरह उस रास्ते तक लाने के लिए कौन सा गुरु समर्थ हो पाएगा, ये आप पर निर्भर करेगा, है ना। तो आप बहुत गुरुओं के पास जाएंगे, जितने अध्यात्म के प्यासे होते हैं वो उतने ज़्यादा गुरुओं के पास जाएंगे। जैसे बुद्ध है, बहुत सारे गुरुओं के पास चले गए थे और बहुत अभ्यास कर लिया था, मगर उनको एक भी गुरु ने उन, उनको रास्ता दिखाई नहीं दे सका, एक भी गुरु भी समर्थ नहीं हो सका। तो भटकन होगी, बहुत सारे गुरुओं के पास जाना होगा। और आपका कैसा क्षमता है, आपकी यात्रा किस ऊंचाई पर पहुंची है, तो उसी किस्म के गुरु आपको मिलते जाएंगे, उसी से आपका संबंध होता जाएगा।
अगर आपका यात्रा, और आपका यात्रा क्या है, आपका यात्रा ये है कि गलत रास्ते से सही रास्ते तक जाने की यात्रा है आपकी, और आपको उस गलत रास्ते से सही रास्ता तक लाना है। यात्रा तो प्रारंभ होगी अब, है, यात्रा का एंडिंग कहीं नहीं होगा। मगर जो आप गलत रास्ते पे चले रह, चल रहे हो और उस यात्रा का भी बहुत उसमें भटकन है, उस वहाँ पे बहुत जंगल है, बहुत रास्ते हैं वहाँ पे, निचला रास्ता है, उससे ऊपर का रास्ता है, उससे ऊपर का रास्ता है। तो किस तरह का गुरु आपको पसंद आता है, उससे ये बात साबित होती है कि आपका यात्रा कहाँ पर है, आप किस भूल भुलैया में पड़े हो। अगर आप इस तरह के गुरु से प्रभावित हो और उनके पास जाते हो जो भविष्यवाणी करते हैं, जो हस्तरेखा देखा देखते हैं, तो ये बात ये साबित होगी कि आप बहुत भटके हुए रास्ते पर हो, बहुत निचले रास्ते पर आप हो। ऐसे ही आप इस किस्म का गुरु के पास जाते हो जो आपको जादू चमत्कार करके व कुछ आपको आशीर्वाद दे के देता है और आप उस पर भरोसा करते हैं, तो ये बात भी यही बताएगी आपका जो मार्ग है वो निचला है और आपको ये सब पाखंड दिखाई दे दिया, इसका व्यर्थता आपको दिखाई पड़ी और फिर इस तरह के गुरु के पास आप जाने लगे जो ज्ञान की बात करते हैं, जो शास्त्रों की बात करते हैं, तो फिर आपका यात्रा थोड़ा आगे बढ़ा है। आप osho जैसे लोग, krishnamurti जैसे लोग, इन पुरुषों को आप अगर सुनते हो तो ये बात भी आपको ये बताती है कि आप और ऊंचे रास्ते पर हो, आपके पास प्रतिभा है, आप osho को समझ पाते हो तो एक बड़ी बात है। आप krishnamurti को समझ पाते हो, ये बहुत बड़ी बात है। ये बात ये बताती है कि अब आपका रास्ता आपको नहीं भटकाएगा, आप बहुत ऊंचे रास्ते पर आ गए जहाँ से बहुत नज़दीक है वो सही रास्ता। तो osho जैसे लोग को सुनने के बाद जिसको कुछ भी बोध का अनुभव होता है, जो समझ पाते हैं, वो एक सौभाग्यशाली क्षण होता है, वो एक सौभाग्य है, है ना, वो एक सौभाग्य है। आपको मिले ना मिले, ध्यान का अनुभव आपको हो ना हो, ये बात आप छोड़ दे। osho कृष्णमूर्ति जैसे गुरु को सुनने के कारण आपको समझ आती है, आनंद आता है, तो वो एक बड़ी बात है, है ना। तो किस टाइप के गुरु के पास आपका satsang हो रहा है, उससे आपका रास्ता कैसा है, आप कहाँ पर है, वो मालूम पड़ती है। तो बहुत गुरु होते हैं। गुरु अगर इस तरह के आध्यात्मिक गुरु नहीं होंगे तो फिर भौतिक गुरु होंगे। किसी के गुरु हो सकता है कार्ल मार्क्स है, लेनिन है, माओ त्से तुंग है, है ना, महात्मा गांधी है। तो इस तरह राजनीति करने वाले के भी गुरु होंगे, वो उन, उनके संगत करते हैं, उनका चिंतन मनन करते हैं। तो भौतिकवादी लोग होंगे, वो खरबपति अरबपति जो विश्व, विश्व के ज़्यादा धनी लोग हैं तो उनको गुरु मान लेंगे, उनकी पूजा करेंगे, उसका, उसका किताब पढ़ेंगे, उसका चिंतन मनन करेंगे, है ना। और एक आतंकवादी और एक फटाहा को भी उसका भी गुरु होगा, वो भी किसी न किसी को मानेगा, वो हिटलर को मानेगा, है ना। वो खूंखार जो आदमी होते हैं, जो क्रूर शासक होते हैं, उनको अपना गुरु मानेगा। तो हर एक के पास गुरु होते हैं, है ना। हर एक व्यक्ति के भीतर गुरु का satsang हो रहा है, ये बात आप समझ लें। और किस किस टाइप के गुरु का संगत हो रहा है उसका, वो खुद कैसे है, किस स्थिति पे है, उनकी यात्रा कहाँ है, तो उस हिसाब के गुरु उनको आ, उनको मिलेंगे। और सबसे अच्छा अवस्था कौन है, कौन सा गुरु को satsang करने से आप ऊंचे स्तर पर, ऊंचे यात्रा पर हो, ये बात पहचान होगी, जहाँ पर फिर आपको और कुछ सुनना आवश्यक नहीं होगा, है ना। जितना नीचा रास्ते पर आप हो उतना आगे यात्रा है। और अंतिम यात्रा क्या है, जहाँ आप सुनना समझना ये भी बंद हो जाए, है ना, तो ये अंतिम पड़ाव है। तो इस तरह के गुरु के आप पास पहुँच गए तो आप बिल्कुल अब सही रास्ते पर खड़े हो सकते हो, है ना। क्योंकि बौद्धिक रूप से जितना भी समझना आवश्यक था वो आपने अब समझ लिया। पहले आपने बहुत गुरुओं को सुना, मगर उनको सुनने से बौद्धिक रूप से भी आप निष्कर्ष पर नहीं पहुंच पाए। बौद्धिक रूप से भी समझने को कुछ बच ही गया था, बच ही गया था, तो इसलिए आप मेरे पास आए होंगे। और मेरे पास जब आप आओगे तो आपकी बुद्धि यहाँ से आगे बढ़ नहीं सकती है ना। मैं यहाँ तक तर्क बुद्धि का प्रयोग करूँगा आपको, जहाँ बुद्धि को छोड़ना पड़ेगा ही, उसके बाद बुद्धि के लिए रास्ता ही नहीं होगा, है तर्क करने का कुछ अर्थ ही नहीं होगा। तो फिर आपको अब सुनना नहीं पड़ेगा फिर, है ना। तो इस स्थिति पर जब आप पहुँचे तो फिर आपको रास्ते पे ले जाने के लिए बहुत सुगमता होगी, क्योंकि अब आप मौन होना शुरू करोगे, है ना। आप विचारों के जाल से जो ज्ञान का व्यर्थ जंजाल है, तो उस ज्ञान का जंजाल से आप का पीछा छूट जाएगा। और ये ज्ञान एक भयंकर जंजाल है, यह आपको भ्रम देता है कि मैं कुछ जानता हूँ, मैं जान गया, ये भ्रम होता है। और मेरे पास आप ये जानोगे कि मैं कुछ नहीं जानता है, तभी असली जानना शुरू होगा। और जो लोग भी अपने को ज्ञानी मानते हैं ना, बहुत अपने को जानने वाले मानते हैं, शास्त्रज्ञ मानते हैं, तो उनको ये बोलना चाहिए कि भाई आप कबीरदास का कोई एक श्लोक जान के दिखाओ तो आपका असली जानना हो गया है। क्या आप कबीर का एक श्लोक को जान सकते हो कि उन्होंने क्या बोला? तो आपको फिर और कुछ जानना आवश्यक नहीं होगा भाई, उसको जान लिया तो बात समाप्त ही हो गई। जैसे एक श्लोक में आपको इधर कबीरदास जी का बोलता हूँ, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नाही, सब अंधियारा मिट गया दीपक देखा माही। जब तक मेरा मैं भाव था तब तक हरि नहीं था, और जब हरि का अनुभव हुआ तब मैं मिट गया। अंधियारा कैसे मिटता है? मैं जब तक रहता है तब तक अंधियारा नहीं मिटता है, और जब मैं मिटता है तब हरि मिलता है, क्योंकि मैं एक अंधकार है। जब तक अंधकार होगा तब तक प्रकाश नहीं होगा। जब प्रकाश होगा तब अंधकार नहीं होगा। सिंपल सी बात है। और ये अंधकार क्या है? अहंकार अंधकार है। मैं अपने को मैं बोलता हूँ, यही अज्ञान है। तो अपने को मिटाना है, है ना, तब आपको हरि मिलेगा। हरि को पाने के लिए नहीं चलना है, क्योंकि मैं को साथ रहकर आप हरि को ढूंढोगे तो आप हरि को नहीं पाओगे। और आपका ज्ञान क्या है? मैं को साथ में रखकर परमात्मा का खोज करते करता है ये मैं। वो मैं ही परमात्मा को खोज करता है, वो मैं ही असली रास्ते को खोज करता है। मगर मैं एक अंधकार है, तो इसलिए उसको प्रकाश देता महसूस नहीं होता। ऐसे आपका जो ज्ञान है उसको अंत करके आपको एक ही श्लोक में पूरा का ज्ञान दे जाए और उस एक श्लोक को आप समझ लो, आप सही रास्ते पर खड़ा हो जाओ। ऐसा एक दूसरा श्लोक है, तेरा मुझ में, मेरा मुझ में, मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है तो तोर, तेरा तुझको सौंपता क्या लागे है मोर। तो ये श्लोक आप समझ लो तो आपका यात्रा प्रारंभ होगा और एक तरह से आपका यात्रा खत्म होगा, एक तरह से प्रारंभ होगा। इसको बोल सकते हैं यात्रा का अंत भी और प्रारंभ भी। जो गलत रास्ते पर आप चलते आ रहे थे, गलत रास्ते पर जो हमारा यात्रा था, तो उस यात्रा को ख़त्म होगा और जो असली रास्ता है वो रास्ता प्रारंभ होगा। ये बात समझ के कि मेरा मुझ में कुछ नहीं, हम ये जाने कि मेरा मुझ में कुछ है नहीं, जो कुछ है तो तोर सब परमात्मा का है। ये शरीर भी परमात्मा का है, ये मन भी परमात्मा का है, ये अहंकार भी पर, सभी कुछ परमात्मा का है, मेरा कुछ में है नहीं। ये ज्ञान आप समझ लो, इससे बड़ा क्या ज्ञान होगा। एक ही श्लोक में सब इसमें आ गया। हमने अपने को मैं माना है, इस शरीर को मैं माना है, इस मन को मैं माना है और इसको मेरा बोल दिया है, मेरा परिवार, मेरा देश, और मैं और मेरा जो कुछ भी हमने माना है, ये ये ही गलत रास्ता था, यही अज्ञान था। क्योंकि ये जो कुछ भी है मेरा है नहीं, ये सभी परमात्मा का है, सभी अस्तित्व का है। आप बोल सकते हो, बोल सकते हो मैं ही नहीं हूँ तो मेरा तो फिर कैसे होगा। और मैं जिसको मैं बोलता था वो मैं भी किसका था? वो भी परमात्मा का था, है ना।
परमात्मा के सिवाय और किसका हो नहीं सकता। ये सब ब्रह्मांड का है, अस्तित्व का है, ब्रह्म का है। ब्रह्म ने ही सभी को बनाया है, उसी वही सभी पे जुड़ा हुआ है। तो इस पे हम कैसे मैं और मेरा बोल सकते हैं? जैसे हम किसी और को मैं बोल नहीं सकते ना, किसी पेड़ को, किसी जानवर को, किसी आदमी को हम मैं बोल नहीं सकते, क्योंकि हमको पता है कि मैं है नहीं, कुछ है नहीं इसमें मेरा जैसा। तो ऐसे ही जो आपका शरीर है, इस पे भी आपका कुछ मैं है नहीं, ये भी ऐसा ही बना जैसा दूसरे का शरीर बना था। इस प्रकृति के पंचभौतिक तत्वों के मिलन से ये बना था और ये मन भी इस समाज से पैदा हुआ था और मन और प्रकृति के द्वारा जो पैदा हुआ शरीर और मन है, तो ये दोनों सब क्या था, वो मेरा नहीं था, वो बोले तो परमात्मा का ही था। ये ज्ञान है। तेरा तुझको सौंपता क्या लागे है मोर। तो इसमें करना क्या है आपको कि सौंप देना, देता है, देना है। पहले गलती हो गई थी कि आपका था मन, आपका था शरीर, आपका था जीवन, मैंने बोल दिया था इसमें कि मैं मेरा है, मैं हूँ। तो अब मैं ज्ञान जानने के बाद ये कर देता हूँ कि तुझको सौंप देता हूँ, जैसा का तैसा ठीक व्याख्या कर देता हूँ, मैं आपका ही बोल देता हूँ, मेरा कुछ है नहीं, सभी कुछ आपका है। ये फैक्ट है ना, कल्पना है नहीं। ये शरीर प्रकृति का है, अगर प्रकृति इस पे काम ना करे तो ये नहीं चलेगा, अगर प्रकृति इसके अंदर ऑक्सीजन नहीं डाल दे तो ये नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। इसको अन्न पानी ना दे तो ये नहीं चलेगा, सूरज इसको ताप दे तो ये नहीं चलेगा। इसलिए ये शरीर किस किसका है? ये शरीर अन्न का है, ये शरीर वायु का है, ये शरीर आकाश का है, ये शरीर सूरज का है, प्रकृति का है, तो मेरा है नहीं। क्लियर है ना बात? मगर मैंने इसको मैं बोल दिया तो बात गलत व्याख्या हो गई, तो इससे हम भटक गए। फिर मैं अपने को मैं मान दिया, फिर उसके बाद मेरा बना लिया, ये मेरा और तेरा बना लिया, फिर मेरा बना लिया, तो फिर हम झूठ से झूठ की यात्रा पे चले गए। एक झूठ मूल झूठ था अपने को मैं मानना, और फिर उस रास्ते पे आप चले गए आगे, और आपका रास्ता झूठ और झूठ और झूठ में लेते जाएगा और हम झूठों की दुनिया में पहुंच जाएंगे गलत व्याख्या के कारण। तो सही ठीक ठीक व्याख्या कर दो, बोल दो कि मेरा मुझ में कुछ है नहीं, ये सभी कुछ तेरा ही है। और अब मैं क्या करता हूँ, तुझको सौंप देता हूँ, है ना, तुझको मैं अर्पित कर देता हूँ। पहले मैंने पकड़ लिया था इनको, लोभ के कारण, लालच के कारण, भ्रम के कारण, अज्ञान के कारण पकड़ लिया था, शरीर को पकड़ लिया था, मन को पकड़ लिया था, तो अब ये जान लिया कि ये तो सभी कुछ परमात्मा का ही है, मैं मेरे में तो कुछ है नहीं। तो फिर आप ये कर दिया कि परमात्मा को सौंप दिया, भाई ले जा तेरा मन, ले जा तेरा शरीर, ले जा तेरा अहंकार, मैं तो विदा हो जाता हूँ। तो ऐसे अपने को बीच में विदा कर दिया तो फिर आपकी असली आध्यात्मिक यात्रा प्रारंभ होगी। और वो यात्रा कैसी होगी? वो यात्रा फिर परमात्मा खुद ही करेगा। परमात्मा स्वयं ही आपके भीतर जिएगा। आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, कहाँ जाना है, कहाँ नहीं जाना है, ये सभी तय परमात्मा ही करेगा, क्योंकि आप तो होगे ही नहीं। तो आप बिना की यात्रा है आगे, है ना, अहंकार बिना की यात्रा है आगे। मित्रों, आप इस तरह की यात्रा पे आगे बढ़ना चाहते हैं और ध्यान करना चाहते हो तो ध्यान का कुछ वीडियो मेरे पास है, वो आप ले सकते हैं। उसके लिए व्हाट्सएप पर बात करें, उसका नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।